Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं हरे चने का appe बनाने जा रही हूँ। इस वक्त मार्केट में बहुत अच्छी क्वालिटी के हरे चने हमें बहुत आसानी से मिल जा रहे हैं और जैसा कि हम सभी जानते हैं, चना बहुत ही हाई प्रोटीन सोर्स है, तो इसका हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपने खाने में इस्तेमाल करना चाहिए। और यकीन मानिए, अगर आप इस तरीके से appe बनाएंगे तो सभी लोग इसे बहुत पसंद से खाएंगे और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो आइए recipe शुरू करते हैं। एक मिक्सी जार में मैंने यहाँ पे दो कप हरे चने लिए हैं। चनों को हमने बहुत अच्छे तरीके से दो तीन पानी से धोकर इसे साफ़ कर लिया है। और अब मैं इसमें एक टुकड़ा अदरक का, दो हरी मिर्च और लगभग तीन से चार लहसुन को थोड़े मोटे कटे हुए हमने इसमें डाल दिया है और इसके साथ ही हम इसे पीस लेंगे। ये थोड़ी मोटी पीसी है तो इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला है और इसे वापस से मैं पीस लूँगी और इसे हमें दरदरा ही रखना है, बिल्कुल पेस्ट नहीं बनाना है। आप देख सकते हैं कुछ इस कंसिस्टेंसी में हमें इसे पीस कर रेडी कर लेना है। अब मैं इसे एक बड़े से मिक्सिंग बाउल में निकाल लूँगी और अब हम इसमें हाफ कप सूजी ऐड करेंगे, हाफ कप दही और साथ ही मैंने हाफ कप पानी डाला है जिसे मैंने मिक्सी में डालकर उसमें जो थोड़ी सी पेस्ट लगी हुई थी उसे भी निकालकर हाफ कप मैंने इसमें पानी भी ऐड कर दिया है। और इन सभी को हम अच्छे तरीके से मिला लेंगे। मिलाने के बाद इसे हम ढककर लगभग दस से पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। इसमें हमने जो सूजी डाला है वो फूलने के लिए उसे थोड़ा सा टाइम चाहिए, तो इसे दस से पंद्रह मिनट के लिए मैंने इसे ढककर छोड़ दिया है। तो आप देख रहे होंगे बैटर जो है वो थोड़ी सी ठीक हो गई है। अब मैंने यहाँ पे एक बिल्कुल बारीक कटा हुआ गाजर डाल लिया है, एक बारीक कटी हुई प्याज, थोड़ी सी धनिया पत्ती, वन पिंच हींग, हाफ टी स्पून आमचूर पाउडर, हाफ टी स्पून काला नमक, हाफ टी स्पून अजवाइन, थोड़ी सी हल्दी, हाफ टी स्पून तिल। तिल जो रोस्टेड, थोड़ी सी रोस्टेड थी, उस तिल को हमने डाल लिया है। Half tea spoon chilli flake और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लेंगे और इन सबको डालकर हम मिला लेंगे। इन सभी को मिला लेने के बाद मैंने यहाँ पे थोड़ी सी बेकिंग सोडा भी डाला है, जिससे हमारे जो appe हैं वो बिल्कुल सॉफ्ट बनेंगे और क्रिस्पी भी बनेंगे। इसे अच्छी तरीके से मिलाकर लगभग एक से दो मिनट के लिए रेस्ट करने रखेंगे। और अब मैंने यहाँ पे गैस पे appe पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है। और अब साथ ही में मैंने जो बैटर बना के रखा था उसमें मैं वन सैसे इनो पाउडर डाल रही हूँ। इनो पाउडर डालने से ये बहुत ही फ्लफी और सॉफ्ट बनती है। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। सिर्फ बेकिंग सोडा भी डालकर अगर आप बनाएंगे तो ये बहुत ही अच्छी बनेगी।
और अगर आप इनो डाल रहे हैं तो बिल्कुल जस्ट बनाने से पहले हम इसमें इनो ऐड करेंगे। तो हमारा पैन भी गर्म हो गया है और इसमें लगभग मैं एक से दो बूंद ऑयल डाल लूँगी। और जब ये थोड़ी गर्म हो जाए तो इसका फ्लेम कम करके लो टू मीडियम फ्लेम पे रखकर हम सभी में एक से डेढ़ स्पून तक appe का जो मिक्सचर है उसे हम डाल देंगे। मिक्सचर डालने के बाद इसे लिड लगाकर हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे कुक होने देंगे। इसे हम हाई फ्लेम पे बिल्कुल नहीं बनाएंगे। अगर आप हाई फ्लेम में बनाएंगे तो ये अंदर से सिकेगी नहीं और हमने जो चना इस्तेमाल किया है वो कच्चे चने को ही हमने पीसा है, तो उसे कुक होने के लिए थोड़ा टाइम लगेगा। तो आप इसे ढककर लो टू मीडियम फ्लेम पे आप इसे कुक होने दें। लगभग चार से पाँच मिनट के बाद हम इसका लीड हटाकर फिर इसके ऊपर से मैंने थोड़ी सी ऑयल डाली है। ये नीचे से थोड़ी सी कुक हो चुकी है, तो हम ऊपर से थोड़ी सी ऑयल, एक से दो बूंद ऑयल और हम डालेंगे और इसे बहुत ही आराम से एक स्पून की हेल्प से हम इसे पलट लेंगे। पलट देने के बाद हम इसे लिड लगाकर फिर से इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पे कुक होने देंगे। आप देख रहे होंगे इसका जो नीचे का साइड है वो बहुत अच्छी तरीके से कुक हो गया है और इसकी कलर बहुत ही अच्छी आई है। और थोड़ा सा ऑयल डालते हुए हम इसे नीचे के साइड से भी सेक लेंगे। इसे दोनों साइड से बहुत अच्छी तरीके से कुक होने में लगभग छः से सात मिनट लग जाएंगे। आप देख रहे होंगे ये दूसरी साइड से भी बहुत अच्छी तरीके से सिक गई है और बहुत ही अच्छी सी कलर आई है। तो हमारे appe बनकर बिल्कुल रेडी हैं। तो आइए अब हम इसे निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं इसकी कलर कितनी अच्छी आई है। तो वापस से मैंने appe पैन में ऑयल डाला है और वापस से हम मिक्सचर डालकर ठीक उसी तरीके से लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसे कुक होने देंगे। इसे ढककर आराम से आप इसे कुक होने दें। आप चाहें तो इसमें जो मैंने गाजर और गाजर या प्याज वगैरह जो डाला है उसे आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। और आप चाहें तो अपनी पसंद का कोई और भी सब्जी जैसे फ्रेंच बीन है, मशरूम है, ये चीज़ें भी आप इसमें कट कर कर ऐड कर सकते हैं। तो हमारे सारे appe बनकर बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। आइए अब हम इसे सर्व कर लें। आप इसे सर्व अपनी पसंद की किसी भी चटनी के साथ कर सकते हैं। आप नारियल की चटनी के साथ भी कर सकते हैं, हरी चटनी हो उसके साथ कर सकते हैं, कुछ ना हो तो सॉस और दही के साथ भी आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। मैं इसे सॉस के साथ सर्व कर रही हूँ। ये बाहर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट बनी है। आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये ज़रूर पसंद आएगी। और अगर आपको हमारी recipe पसंद आती हो तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपने कमेंट्स पे लिखकर ज़रूर बताएं। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो फिर मिलती हूँ एक नई recipe के साथ एक नई वीडियो में। Thank you, thank you for watching.